हेलो फ्रेंड्स, मैं educator Sunil Singh, welcome back. TGT PGT के रिजल्ट के श्रृंखला में आज मैं आप लोगों को जो है एक विषय का रिजल्ट बताऊंगा और उसके हिसाब से 2016 TGT 2016 का क्या कट ऑफ होगा वो भी बताने की कोशिश करूंगा। मैं आपको बता दूं आज का जो सब्जेक्ट है वो है होम साइंस, गृह विज्ञान। हमारे काफ़ी फॉलोअर्स जो हैं, सब्सक्राइबर, हमारे काफ़ी फॉलोअर्स और काफ़ी लोगों ने जो हमारे प्रीवियस इस वीडियो में कमेंट छोड़ा था कि सर होम साइंस में होम साइंस का जो है TGT HOME SCIENCE का तो 2016 का जो विज्ञप्ति है जिसका पेपर 2019 को हुआ था 8 मार्च को, उसका कटअप बताइए। तो मैं आप लोगों को आज कटअप बताऊंगा होम साइंस का। देखिए आज डेट है 7 अप्रैल 2019। आज जो है 6 विषयों का जो है उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा चयन बोर्ड प्रयागराज ने जो है रिजल्ट घोषित किया है, जिसमें होम साइंस भी है। और ये जो रिजल्ट घोषित किया गया है ये 2011 की विज्ञप्ति का है और इसका एग्ज़ाम माह जून 2019 में कराया गया था। और मैं आपको इतना रिवाइज बताता हूँ कि 50 सीटी सीटों के लिए ये एग्ज़ाम हुआ था, 50 सीट के लिए, ठीक है, सब लिखा हुआ है, मैं इसमें आपको दिखाता हूँ। लेकिन इसमें कुछ जो मैंने मेरे प्रीवियस वीडियो में जो घपले हैं, जो घपले हो रहे हैं, उसके बारे में यहाँ भी इसका जिक्र होगा। देखिए हुआ क्या है, जिस 50 सीटों के लिए आवेदन पड़ा था 2011 में, कमीशन ने बताया कि हमारे स्कूलों में 50 सीटों के लिए होम साइंस के प्रशिक्षित स्नातक गृह विज्ञान के लिए 50 सीटें खाली हैं। लेकिन इस एग्ज़ाम को कंडक्ट करने और सफल बनाने में 8 साल 9 साल लग गए कमीशन को। तो अब कमीशन लिख रहा है कि आप आ, मतलब जब रिजल्ट आया तो उससे पहले बीएससी जब वहाँ पे गए विद्यालय पे आ, सर्वे करने की एक्चुअल में वहाँ पोस्ट वो खाली है कि नहीं, तो वहाँ पे कुछ पोस्टें कम मिली, ऑलरेडी कुछ पोस्ट वहाँ पे भर दी गई थी। आप सब लोग समझदार हैं, सब लोगों के पास दिमाग है, वो पोस्ट कैसे भर गई थी आज सब लोग जानते हैं। वहाँ के मैनेजर या वहाँ का जो भी एडमिनिस्ट्रेशन होगा वो पैसा लेके वहाँ के एडहॉक फैकल्टी को रेगुलर कर दिया होगा, या ऑफिसर को या मिनिस्टर को या बीएससी को पैसा खिला दिया होगा और ये दिखा दिया होगा कि आप ये बता दो कि यहाँ पे ये सीट भर दी गई है। देखिए यहाँ पे इन्होंने इनडायरेक्टली यहीं पे लिखा है। दूसरे पैराग्राफ से पढ़िए, विज्ञान संख्या जीरो टू दो हज़ार ग्यारह के माध्यम से प्रशिक्षित स्नातक शिक्षक गृह विज्ञान जीरो वन सामान्य श्रेणी की। देखिए जो जीरो वन सामान्य श्रेणी की वैकेंसी है वो तो एज यूजुअल उतनी ही है। जनरल की सोलह, ओबीसी की छः और एससी की बारह, कुल चौंतीस पद हैं। आप परेशान मत होइए, मैं कटअप भी आपको दिखाऊंगा। पहले आप इस चीज़ों के फैक्ट को समझ लीजिए, क्योंकि ये हर विषय में आपको मिलेंगे। और यही नहीं, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ कि जो आपकी 2016 की विज्ञप्ति है उसमें से भी सीटें घटा दी गई हैं। ये मेरे प्रीवियस वीडियो में है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं प्लेलिस्ट में जाके। और वो इसलिए घटा दी गई थी क्योंकि उच्चतम न्यायालय ने कुछ लोगों को जो है, जो कुछ लोग थे उच्चतम न्यायालय में गए, केस जीते, तो उच्चतम न्यायालय ने कहा कि इनको भी आप कंसिडर करिए। तो क्या हुआ कि वहाँ पे सीटें भर गई थी, तो जो है इन्होंने 2016 की विज्ञप्ति से सीटें काट के इन्होंने जो है उनको ज्वाइनिंग दे दिया। अब यहाँ पे क्या कह रहे हैं, ये कह रहे हैं कि बीएससी वहाँ गए विद्यालय पे, वहाँ पे वो सीटें भर गई थी, इसलिए जितनी विज्ञप्ति निकाली गई थी 2011 में वो उतनी विज्ञप्ति अब नहीं बची हुई है। देख लीजिए, सामान्य वर्ग में 16 जनरल की है, अन्य पिछड़ा वर्ग का 6, एससी की 12, कुल 34 पद हैं। इसी प्रकार वर्ष दो में देख लीजिए, जनरल की 8, ओबीसी की 3 और एससी की 6, ठीक है, कुल जो है 17 पद हैं। लेकिन आप आगे देखेंगे कि विद्या विज्ञापित पदों का सत्यापन जिला विद्यालय निरीक्षक द्वारा कराए जाने के उपरांत वास्तविक रूप से उपलब्ध वर्ग जीरो वन में सामान्य सोलह, जनरल छः, एस सी बारह, एज यूजुअल तो उतना चौंतीस है। लेकिन जीरो टू में देखिए सामान्य सात, ठीक है, सामान्य आठ था जो सात हो गया, एक सीट यहाँ से गई। अन्य पिछड़ा वर्ग दो, जो तीन थी वो दो हो गई, एक सीट यहाँ से गई, और एस सी पाँच, मतलब एससी की सीट जो थी छः थी, मतलब एक, मतलब तीन सीटों की कटौती हुई है, मतलब टोटल पचास सीटें थी, चौंतीस और सत्रह को आप जोड़ेंगे तो इक्यावन सीटें थी और अड़तालीस लड़कियों का होम साइंस में रिजल्ट आया है। जिन तीन सीटों को काटा गया है उन तीन सीटों में किसी न किसी लड़की का होगा। तो मैं बस ये कहूँगा कि अगर आपको लगता है कि आपके साथ गलत हुआ है तो इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक व्हाट्सएप ग्रुप का चैनल है जिसके, जिसको हम गवर्न कर रहे हैं। आप सब लोग जो है इकट्ठा होइए और इस वीएसए द्वारा कराई गई जांच को आप जो है हाई कोर्ट में ले जाइए, उसकी जांच कराइए। देखिए, नौकरियां इतनी आसानी से नहीं छोड़नी चाहिए और बिना लड़े सरकार नौकरी नहीं देगी, ठीक है। मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि ये की पॉइंट है, जो छः विषय हैं उसमें से लगभग सब में यही इर्रेगुलरिटी, अनियमितता मिलेगी आपको। अब आइए चलते हैं आपके रिजल्ट के पास। देखिए, रिजल्ट में एक और अनियमितता है, जो बाकी विषय के रिजल्ट आए थे उसमें नाम था, कैटेगरी थी, ठीक है, रिटर्न में कितने मार्क्स थे, ठीक, वो बंदी जो है या बंदा लड़का जो है बीएड में कितना पाया है, इसके बाद वाइबा में कितना पाया है, फिर टोटलिंग किया था, वहाँ तो ऐसे हुआ है। लेकिन यहाँ पे देखिए कमीशन ने सिर्फ नाम दे दिया है, कैटेगरी दे दिया है और उसने कितने मार्क्स दिए हैं, मतलब ये तक बताने की कोशिश नहीं किया कि उस लड़की के रिटर्न में कितने थे, उसके बीएड के कितने मिले हैं और उसको वाइबा में कितने, मतलब ये सब डेटा इन्होंने छुपा दिया है। ये सब डेटा क्यों छुपाया जाता है आप सब लोग समझदार हैं, हमें बताने की ज़रूरत नहीं है। बस हम आपको जो है लिस्ट दिखा रहे हैं ये आप लिस्ट देख लीजिए, ऊपर जनरल की लिस्ट है, ठीक है, ये ओबीसी की लिस्ट है और ये एससी की लिस्ट है, ठीक है। कैटेगरी वन की थी, ये कैटेगरी टू की है, तो आप इसको देख लीजिएगा। ये है आपका जो है होम साइंस का कट ऑफ, ठीक है। आप जो भी कट ऑफ है, ठीक, अब मैं बताऊंगा आपको कि कट ऑफ कैसे आपको निकालना है। बहुत सिंपल है, मैं कोई कट ऑफ नहीं बताऊंगा आपको, क्योंकि मैं कट ऑफ बताऊं कल उतना कट ऑफ ना आए तो आप मेरे पे सब कर देंगे सर आपने बताया नहीं आया। देखिए यहाँ पे जो इन्होंने मैक्सिमम मार्क्स जो है उस पर ध्यान मत दीजिएगा। मैक्सिमम जनरल मान लीजिए पोस्ट ग्रुप वन लिखा है, ठीक है, इसमें जनरल कैटेगरी लिखा है मैक्स मार्क तीन सौ अस्सी, मतलब ये दिखाया गया है कि अड़तालीस लड़कियों में तीन सौ अस्सी से ऊपर किसी के मार्क्स नहीं है। तो जो मैक्सिमम मार्क्स का एक खाका बनाता है कमीशन, ये तो बकवास बनाता है। अब कट ऑफ मार्क्स देख लीजिए जनरल का तीन सौ तिरपन, ठीक, तो मैं आपको कट ऑफ बता देता हूँ। तीन सौ तिरपन में आप चालीस नंबर घटा दीजिएगा, फोर्टी मार्क्स, कारण पाँच मार्क्स बीएड के और पैंतीस मार्क्स वाइबा के, ऑन एन एवरेज औसतन, क्योंकि पचास नंबर का होगा तो किसी को ज़्यादा भी मिला होगा, किसी को कम भी मिला होगा। तो आप चालीस मार्क्स घटा देंगे। तो जब चालीस मार्क्स घटाएंगे, मैं आपको एक एग्जांपल करके बताता हूँ। तीन सौ तिरपन में से आप चालीस घटाएंगे तो लगभग तीन सौ तेरह मार्क्स आएगा, तीन सौ चौदह, और तीन सौ चौदह को जब थ्री पॉइंट फोर से आप डिवाइड करेंगे तो बानवे से तिरानवे क्वेश्चन आएगा। मतलब बानवे से तिरानवे क्वेश्चन दो हज़ार ग्यारह में मेरिट गई थी जनरल की, ठीक है। और देखिए इसी के सब्सटेंसली आप सब कट ऑफ बना लीजिएगा। मैं आपको फिर बता रहा हूँ, जो भी कट ऑफ दिया है जिस कैटेगरी का, चाहे ग्रुप वन का दिया हो या ग्रुप टू का दिया हो, वहाँ से आप क्या करिएगा, ठीक है, वहाँ से आप जो है कट ऑफ में से फोर्टी मार्क्स डिवाइड निकाल दीजिएगा, ठीक है। फोर्टी मार्क्स निकालने के बाद उसमें थ्री पॉइंट फोर का डिवाइड कर दीजिएगा। मैं एक आपको करके बता दिया हूँ, ठीक है। लगभग बानवे से तिरानवे क्वेश्चन आएगा ग्रुप वन में जनरल की, जनरल की ग्रुप वन में पहला कट ऑफ जनरल का बानवे क्वेश्चन। और इसे मान लीजिए यहाँ तीन सौ अड़सठ है, ठीक है, तीन सौ अड़सठ में आप चालीस घटाएंगे तो कितना बचेगा, लगभग तीन सौ अट्ठाईस। तीन सौ अट्ठाईस में थ्री पॉइंट फोर का आप डिवाइड करेंगे तो पंचानवे छियानवे क्वेश्चन जो भी आना होगा आएगा। आप ऐसे सबका निकाल लीजिएगा, ठीक। और मैं आपको बता दूं, जो TGT HOME SCIENCE 2016 की भर्ती है उसमें ढाई सौ सीटें हैं, आप देख सकते हैं विज्ञप्ति में कुछ घटाई गई हैं दो चार सीटें, आप देख लीजिएगा। देखिए पचास सीटें, अड़तालीस सीटों से ढाई सौ सीटें हैं। सीटें जो दो हज़ार ग्यारह में थी वो थी अड़तालीस, जिसका अभी रिजल्ट आया है जो मैं आपको दिखा रहा हूँ। इसका कटअप आप बानवे या पंचानवे क्वेश्चन मान सकते हैं, बानवे से पंचानवे के बीच में चल रहा है जनरल का।
और ढाई सौ सीटें होम साइंस की है, सीटें पाँच गुना है। तो ये मान के चल लीजिए आप कि यदि पंचानवे नंबर कट ऑफ 2011 का है जो अभी रिजल्ट आया है, तो आप ये मान के चलिए कि 88 क्वेश्चन जनरल का 88, 86, 88, 86 यही जाएगा जनरल का कट ऑफ। मतलब यदि हम 86 मिनिमम भी मान लेते हैं तो 95 से 86 9 मार्क्स 10 मार्क्स घट रहे हैं, 9 मार्क्स, ठीक है। तो आप सब कैटेगरियों में से, सब जितने भी कैटेगरी है ओबीसी के या एससी के, उसमें से 8 मार्क्स 9 मार्क्स आप कम कर लीजिएगा और सब लोग अपना कट ऑफ देख लीजिएगा कितना कट ऑफ आया है, ठीक है। और जो छः सब्जेक्ट हैं जिनके रिजल्ट आए हैं उसमें मैं होम साइंस का अपडेट कर रहा हूँ। एक दो दिन में मैं जो है बाकी के रिजल्ट भी देख के जो है आप लोगों को अपडेट कर दूंगा। कॉमर्स का भी कुछ लोग कह रहे हैं सर कॉमर्स का बताइए, कॉमर्स का भी बता देता हूँ मैं आप लोगों को, ठीक है। और एग्रीकल्चर का भी काफ़ी लोग कह रहे थे, तो जिसके जिसके रिजल्ट आया मैं देख के आपको बताता हूँ। लेकिन मैं आपको बताऊँगा कि ये जो बीएससी के सत्यापन के बाद सीटों को कम किया गया है, अगर इसके बारे में आपको कुछ कहना है, आप लोगों के साथ आप विक्टिम हो, आप भुक्तभोगी हो कि तीन सीटें कम कर की गई हैं तो आपका नहीं हुआ होगा, हो सकता है आप वाइवा देने गए हो आपका नहीं हुआ हो। कोई भी प्रॉब्लम हो तो इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स है, उस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक चैट ग्रुप होगा, उस चैट ग्रुप में आप ज्वाइन हो जाइए, अपनी प्रॉब्लम रखिए। अगर इसको आप आरटीआई फाइल करके आप डेटा निकलवाइए, हाई कोर्ट जाइए, लड़िए, नौकरी पाइए। देखिए बिना लड़े ये गवर्नमेंट देने वाली कुछ है नहीं, फ्री में गवर्नमेंट कुछ भी नहीं देगी, ये चाहे जिसकी गवर्नमेंट। मैं किसी की मैं मैं योगी सरकार है किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, मैं योगी सरकार का खुद एक फेवर करने वाला हूँ। गलत सरकार नहीं, गलत अधिकारी होते हैं, ठीक है। वीडियो कैसा लगा आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ज़रूर लिख के बताइएगा, क्योंकि आप लोग कमेंट करते हैं तो मुझे मोरल मिलता है, मैं कि हम मैं जो है आप लोगों के लिए जानकारी इकट्ठा करके थोड़ा सा बताने की कोशिश कर रहा हूँ, ठीक है। Thank you.